ACCOUNTING. ये बहुत ही बढ़िया डेफिनेशन रहने वाली है और हर बच्चा इसको बहुत मगब तरीके से याद करता है, बट आपने समझ के करना है, रटना नहीं है। अब हम देखेंगे ACCOUNTING क्या होती है। इसमें अगेन डेफिनेशन को मैंने ब्रेक किया है वेरियस स्टेप्स के अंदर, और अगर ये 8 स्टेप्स आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको रटने की जरूरत नहीं है, बिकॉज अभी तक आपने शायद मगअप कर रखा हो। आइए ब्रेकअप करके पढ़ते हैं DEFINE ACCOUNTING। और जो DEFINE ACCOUNTING है आपके टेक्स्ट बुक के पहले ही पेज पे होगा, जहां पर लिखा है as per AICPA, American Institute of Certified Public Accountant. ये बहुत ही बढ़िया डेफिनेशन है। मोस्टली स्कूल में हर टीचर, हम लोग भी जब हमने स्कूल में पढ़ाया, हम चाहते थे कि ये 8 स्टेप्स वाली डेफिनेशन हर बच्चे को याद हो, बिकॉज ये पूरी कॉम्प्रिहेंसिव है। और हाँ, इसके जो नोट्स होंगे वो नोट्स भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, ताकि आप साथ-साथ याद करते रहें और आपका जो पहला एग्जाम हो सारे के सारे क्वेश्चन उसी नोट्स में से आने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पहला, सबसे पहला स्टेप क्या होता है इंट्रोडक्शन टू ACCOUNTING के अंदर। ACCOUNTING जो होती है वो आर्ट होती है, कला होती है, ड्राइंग की तरह, पेंटिंग की तरह, डांस की तरह। तो यहाँ कहा गया कि ACCOUNTING require skill and creative judgement, यानी आपको तरह से आपको एक्सपेंसेस इनकम को रिकॉर्ड करना पड़ेगा, इस तरह से आपको प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, इस तरह से आपको एसेट्स को क्लासीफाई करना पड़ेगा, कौन-कौन से डिफरेंट टाइप्स ऑफ एसेट्स हैं या डिफरेंट टाइप्स ऑफ लायबिलिटीज हैं। तो ये स्किल चाहिए होता है जो आपको नॉलेज से मिलता है अकाउंटेंसी से। सेकंड स्टेप, जब एक आर्ट हो गया, आपने वो सीख लिया, तो अब आप रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट करेंगे। आपको चाय बनाना आ गया तो आप चाय तो बनाएंगे ना, तो वो है रिकॉर्डिंग करना, एक्चुअल एक्शन में आपकी नॉलेज आती है। यहां हम बनाते हैं जर्नल या फिर सब्सिडरी बुक्स। अब आप बोलेंगे सर जर्नल क्या है? जर्नल मान लीजिए एक ऐसी डायरी है जो आप स्कूल जब खुलते हैं ना, नई नई क्लास में जाते हैं तो आप अलग अलग नहीं नोटबुक बनाते हैं, आप क्या करते हैं एक ही डायरी लेके जाते हैं या पिछली क्लास का एक रजिस्टर जो आधा भरा होता है उसको ले जाते हैं और एक हफ्ता उसी में काम करते रहते हैं। तो मान लीजिए एक ऐसा रजिस्टर है जिसमें आप सेल भी, परचेज भी, एक्सपेंसेस भी, इनकम भी, सारे सब इसी में लिखे जा रहे हैं, खिचड़ी पक गई है। जर्नल या सब्सिडरी बुक मान के चलिए फिलहाल यहाँ पर आपको समझाने के लिए कि सारे रिकॉर्डिंग एक ही बुक में करते हैं। तो एंड यहाँ पर सर्टन रूल्स होते हैं डेबिट क्रेडिट के। अब आप कहेंगे सर डेबिट क्रेडिट क्या होता है? जिस तरह से ट्रैफिक के जो रूल्स की रेड लाइट पे हमें रुकना है, ग्रीन पे हमें चलना है। आप मैरिजेस देखते हैं हमारे हिंदुइज्म में तो 7 फेरे लेते हैं शादी के अंदर, वो भी रूल है। इस तरह के जो रूल्स हैं, ऐसे ही रूल्स हमने ACCOUNTING में बना रखे हैं, डेबिट और क्रेडिट, वो उन रूल्स को फॉलो करके हम लोग रिकॉर्डिंग करते हैं। ये rules of debit credit chapter number 6 में आएगा, डिटेल में बताऊंगा, बस ये समझ लीजिए कि यहाँ पर रूल्स लगाने हैं, उन रूल्स का नाम है डेबिट एंड क्रेडिट। तो ये हो गया रिकॉर्डिंग, यानी आपने सारी एंट्री रिकॉर्ड कर ली। अपनी सहूलियत के लिए आप क्या करना चाहेंगे, जो चीजें कैश से रिलेटेड है उसको कैश अकाउंट में डालना चाहेंगे, जो एक्सपेंसेस से रिलेटेड है उसको एक्सपेंस अकाउंट में, जो कैपिटल से रिलेटेड है उसको कैपिटल अकाउंट में, जो रेवेन्यू से रिलेटेड है उसको रेवेन्यू अकाउंट में। तो यहां पर हम रिकॉर्डिंग के बाद क्लासीफाई करते हैं, अलग-अलग अकाउंट्स बनाते हैं और उन अकाउंट्स को एक साथ मिला के बनता है ledger. So what is ledger? It is a book which contains different different accounts in which similar nature items are posted. तो यहां पर क्लासीफाइंग करना है तीसरा स्टेप। क्लासीफाइंग के बाद स्टेप नंबर 4 समराइजिंग, यानी निचोड़। मान लीजिए आप कोई मूवी देख के आए और मैंने आपसे बोला मूवी का समरी बताइए, वो कोई 3 घंटे में थोड़ा बताएंगे, आप 3 मिनट 5 मिनट बता देंगे। ऐसे ही जो 12 महीने मैंने बिजनेस किया उसका मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताइए बिजनेस अच्छा है बुरा है, क्या आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है बुरी, क्या आपके पास एसेट्स काफी हैं कि आप लायबिलिटीज को पे कर पाएंगे, क्या आपको बैंक से लोन मिल पाएगा। ये सब फाइनेंशियल पोजीशन की बात है। आप मुझे 12 महीने की चीज पूरे 12 महीने में नहीं बताएंगे, आप मुझे इस बैलेंस शीट देंगे और कहेंगे सर देख लीजिए। आप मुझे लेजर अकाउंट्स देंगे, आप कहेंगे देख लीजिए। आप कहेंगे सर मैं इसका ट्रायल बैलेंस बनाता हूँ, उसके बाद मैं आपको बता पाऊंगा। तो ये स्टेप 4 जो है ये होता है समराइजिंग, यानी पूरी की पूरी जो आपने रिकॉर्ड्स बनाए हैं उसको एक समरी रिपोर्ट देनी है। सबसे पहले बनता है ट्रायल बैलेंस। अब ट्रायल बैलेंस क्या होता है, सारे जो लेजर अकाउंट्स है उसको हम ट्रायल बैलेंस में डालते हैं और डेबिट और क्रेडिट का टोटल सेम करते हैं, यानी ये जो डेबिट क्रेडिट है वो यूजफुल होते हैं हमारे लेजर्स को बनाने के लिए। लेजर्स से बनता है हमारा ट्रायल बैलेंस। तो ये ट्रायल बैलेंस बन गया, ठीक है। ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद क्या होगा sir, trading account, profit loss और बैलेंस शीट, ये सब बन जाते हैं। एक चीज हमें यहाँ ध्यान रखनी है समराइजिंग के लिए क्या, कि हम सिर्फ उन्हीं ट्रांजेक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे जिसको मनी में एक्सप्रेस कर सकते हैं। वो है स्टेप नंबर 5, यानी only monetary transactions are recorded in the books of account. For example, अगर मैं आपको गुड्स बेच रहा हूं, उससे पहले मैंने आपको सैंपल दिखाए और आपको सैंपल नहीं पसंद आए, आपने मुझे वापस कर दिए, वो रिकॉर्ड नहीं होगा। मान लीजिए यहाँ पर मेरी फैक्ट्री के अंदर बिजली नहीं आ रही, लाइट नहीं आ रही और मेरा प्रोडक्शन हेल्ड अप हो गया, वो रिकॉर्ड नहीं होगा, जबकि वो इतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है। मान लीजिए जो आपके बिजनेस का ओनर है उसको कोविड में काफी प्रॉब्लम आई, हॉस्पिटलाइज हुआ और 3 महीने बिजनेस नहीं अटेंड कर पाया, वो रिकॉर्ड नहीं होगा। आपके एम्प्लॉयर एम्प्लॉय में कोई झगड़ा हो गया और वो कोर्ट केस चला गया लेबर में, वो रिकॉर्ड नहीं होगा। It means यहाँ पर सिर्फ वही चीजें रिकॉर्ड करेंगे जिसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं मनी टर्म। अब मान लीजिए आपका गारमेंट्स का बिजनेस है, आप एग्जीबिशन लगा रहे हैं, तो एग्जीबिशन में जो खर्चा आएगा वो रिकॉर्ड होगा because वो मनी की टर्म्स में। आपके पास सेल्समैन है, उसको कमीशन दे रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं, वो रिकॉर्ड होगा because वो मनी की मनी की टर्म्स में। तो जो चीजें मनी की टर्म्स में है आप पे कर रहे हैं या ले रहे हैं या पे करने का प्रॉमिस करते हैं या लेने के लिए सामने वाला प्रॉमिस करता है, वो सब हम यहाँ रिकॉर्ड करते हैं because उसकी मनी वर्थ है। बट अगर कोई नॉन कैश चीज जहाँ पे मनी इन्वॉल्व हो ही नहीं रहा, जहां पर मनी की कोई सेंस ही नहीं है, वो रिकॉर्ड नहीं होगा। अब रिकॉर्ड करने के बाद आगे बढ़ते हैं स्टेप नंबर 6 और वो है ट्रांजेक्शंस इवेंट्स, यानी किस चीजों को हम रिकॉर्ड करते हैं, उन चीजों को जो बिजनेस के अंदर लेन देन होती है और उससे जुड़े हुए इवेंट्स को। अगर मैंने सेल परचेज करी वो रिकॉर्ड होगी और साल के एंड में जो इवेंट है स्टॉक बच गया अनसोल्ड, वो भी रिकॉर्ड होगा। तो हम ट्रांजेक्शंस और इवेंट्स दोनों को रिकॉर्ड करते हैं, अगर हाँ इसको जो फाइनेंशियल कैरेक्टर में हो। और लास्ट में जब हमने रिकॉर्ड कर लिया, 8 स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है इंटरप्रेट करना, यानी उसको स्टडी करना, उसको इवेल्युएट करना, उसको एनालाइज करना जो सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं, और फिर डिसीजन लेना अगले साल के लिए। और बहुत सारे करेक्टिव मेजर्स लिए जाते हैं, बहुत सारी सजेशन ली जाती है टीम से कि कैसे हम अपने बिजनेस को आगे लेके जा सकते हैं। तो अगर मैं कुल मिला के बोलूं, वो डेफिनेशन जो आपने याद की थी वो सिर्फ 8 स्टेप्स में ही हम डिवाइड कर सकते हैं। और चलिए मेरे साथ वो डेफिनेशन पढ़ते हैं, क्या जो AICPI की डेफिनेशन है।
Accounting is the art of recording, classifying, and summarizing in a significant manner and in the terms of money, the transactions and the events which are, in part at least, of a financial character and interpreting the results thereof.
तो यहां पर बताना चाहूंगा, अगर आपने इस डेफिनेशन को अच्छे से याद कर लिया और ACCOUNTING CYCLE को, तो कम से कम 3 मार्क का आपका इसी वीडियो से काम हो जाएगा। अगली वीडियो में मैं और सेकंड पार्ट लेके आऊंगा जहां पर हम ऑब्जेक्टिव्स करेंगे, एडवांटेज और लिमिटेशंस करेंगे, बट इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा और 8 स्टेप्स को बिल्कुल नोट कर लीजिए स्टेप वाइज। आप अब जब अपने घर की या स्कूल की सीढ़ियां चढ़ रहे हैं तो 8 स्टेप्स रिवाइज करना मेरे साथ साथ। पहला स्टेप जब चढ़ेंगे सीढ़ी का तो बोलेंगे ये क्या, accounting is the art. Second, art of what, recording. Step 3 classifying. Step 4 summarising. कैसे समराइजिंग? इन टर्म्स ऑफ मनी। किसको? Transactions and event. Step 6, 7 which are of financial character, interpretation and decision making. तो ये है 8 स्टेप्स। आई होप आपको अच्छे लगे, जल्दी से पढ़ लीजिए। और हाँ, अगर ऐसे ही आप चाहते हैं कि मैं बाकी पार्ट्स लेके आऊं तो please do like, subscribe and leave the comment कि कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस CLASS11। मिलते हैं बहुत जल्दी बाकी सब्जेक्ट्स और बाकी कंटेंट के साथ। तब तक बहुत अच्छे से अपना ध्यान रखिएगा। Love you, bye bye, take care.